तेरी मिट्टी में मिल जावां, गुल बन के मैं खिल जावां।
दोस्तों, आज़ादी के 75 साल पूरे होने की खुशी में मोदी सरकार के द्वारा हर घर तिरंगा अभियान चलाया जा रहा है और इसी के अंतर्गत मोदी सरकार हम सब लोगों को तिरंगा सर्टिफिकेट भी प्रोवाइड करवा रही है। जी हाँ दोस्तों, हम में से कोई भी व्यक्ति तिरंगा सर्टिफिकेट पा सकता है जिसके ऊपर आपका अपना नाम भी होगा। तो आपने हो सकता है कि अभी तक आपने तिरंगा सर्टिफिकेट डाउनलोड कर लिया हो और अगर नहीं किया हो तो आप इसको कैसे डाउनलोड कर सकते हो, ये भी आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। तो अगर वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दें और साथ में अगर चैनल पर नहीं हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और कमेंट में जय हिंद लिखना ना भूलें। तो चलिए देखते हैं, समझते हैं कि किस प्रकार से आप तिरंगा सर्टिफिकेट को डाउनलोड कर सकते हो। दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक और नए वीडियो में। दोस्तों, आज़ादी के 75 साल पूरे होने की खुशी में मोदी सरकार के द्वारा हर घर तिरंगा अभियान चलाया जा रहा है। कई जगह पर इसको लेकर तिरंगा रैलियां भी निकाली जा रही है और बड़े ही भव्य रूप से तिरंगा अभियान चलाया जा रहा है, जो कि 13 से लेकर 15 अगस्त तक चलाया जाएगा। और इसी को लेकर दोस्तों मोदी सरकार के द्वारा तिरंगा सर्टिफिकेट भी हम सब लोगों को प्रोवाइड करवाए जा रहे हैं। दोस्तों, अभी तक हो सकता है कि आपने तिरंगा सर्टिफिकेट डाउनलोड कर लिया होगा और अगर नहीं किया है तो आज के इस वीडियो में मैं आपको पूरा प्रोसेस बताने वाला हूं कि किस प्रकार से आप इंटरनेट के माध्यम से तिरंगा सर्टिफिकेट डाउनलोड कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, इस तिरंगा सर्टिफिकेट के ऊपर आपका नाम भी आ जाएगा और ये एक प्रकार का उसी प्रकार का सर्टिफिकेट होगा जिस प्रकार से आपको स्कूल या कॉलेज या एकेडमिक ग्रुप से आपको सर्टिफिकेट प्रदान किए जाते हैं। तो चलिए समझते हैं इसकी पूरी प्रोसेस कि क्या है इसकी पूरी पूरी प्रोसेस और किस प्रकार से दोस्तों आप तिरंगा सर्टिफिकेट को डाउनलोड कर सकते हो।
तो दोस्तों।
आपको सबसे पहले क्या करना होगा कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगी, एक वेबसाइट के लिंक है जो कि आपको उसके ऊपर क्लिक करना है और उस वेबसाइट के लिंक को आपको क्रोम ब्राउज़र में ओपन कर लेना है। इसके बाद में दोस्तों आपको नीचे स्क्रॉल करते जाना है। नीचे स्क्रॉल करने पर आपको अपलोड सेल्फी का ऑप्शन मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, आपको क्या करना है, अपलोड सेल्फी के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है और इसके बाद में अपना नाम दर्ज करें और फ़ोटो अपलोड करें। इसके अलावा आप अपने मोबाइल नंबर या ईमेल आईडी का उपयोग कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, इसके पहले आपको यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करना होगा और इसके बाद में अपने मोबाइल के लोकेशन लोकेशन में सर्विस चालू करके अपने लोकेशन को सेट करना है और इसके बाद में आप अपने स्थान पर राष्ट्रीय ध्वज पिन करें और सफलतापूर्वक पिन करने के बाद आपको एक प्रमाण पत्र प्राप्त होगा। तो ये दोस्तों, आप इस प्रमाण पत्र को अपने मोबाइल फ़ोन में भी आप डाउनलोड कर सकते हो और आप व्हाट्सअप स्टेटस या अन्य जगह पर भी इस सर्टिफिकेट को लगा सकते हो। तो क्या दोस्तों अभी तक आपने तिरंगा सर्टिफिकेट डाउनलोड किया है या नहीं, हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर आपने अभी तक तिरंगा सर्टिफिकेट डाउनलोड नहीं किया है तो मेरे द्वारा बताई गई प्रोसेस को फॉलो करके आप तिरंगा सर्टिफिकेट ज़रूर डाउनलोड कर लें। जय हिंद, जय भारत।